सब्सक्राइब करें मेटास क्लब को, क्लिक करें बेल आइकन को ताकि बिजनेस के न्यू अपडेट आपको मिलते रहें।
आज की इंफॉर्मेटिव क्लास में मैं आपको बताऊंगा Xiaomi smartphone manufacturing company ने कौन सा बिजनेस प्लान, कौन सी बिजनेस स्ट्रेटजी और किस तरह के बिजनेस मॉडल को फॉलो किया जिसकी वजह से वो भारत में दूसरी सबसे बड़ी Smartphone Manufacturing Company बन गई। नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer and motivational speaker, आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव क्लास में। फ्रेंड्स, बहुत सारे मल्टीनेशनल ब्रांड्स को स्टडी करने के बाद मैंने पाया कि मल्टीनेशनल कंपनीज भारत में सफलता पाने के लिए इंडियन बिजनेस प्लान को फॉलो करती हैं, that is business model according to Indian market. Xiaomi जो Chinese Smartphone Manufacturing Company है, अपने प्रोडक्ट को India के टॉप 30 सिटीज में बेचकर second largest smartphone selling company बन गई है। Xiaomi कंपनी का स्मार्टफोन इंडस्ट्री में 13.7% शेयर है, जो सारी मोबाइल फोन कंपनी से बहुत ज्यादा आगे निकल चुकी है। यह कंपनी केवल सैमसंग से कुछ कदम पीछे है, जबकि सैमसंग स्मार्टफोन इंडस्ट्री में 25% शेयर के साथ मार्केट को लीड करता है। IDC यानी इंटरनेशनल डेटा कॉर्पोरेशन के सर्वे के अनुसार Xiaomi पिछले क्वार्टर में बहुत सारी कंपनीज को पीछे छोड़कर आगे निकल गया, जैसे Intex, Lenovo और Micromax. फ्रेंड्स, समझने की बात यह है कि Xiaomi कंपनी ने केवल दो ही सालों में इंडियन कॉम्पिटिटिव मार्केट में टॉप ब्रांड्स में से टॉप 2 ब्रांड्स में अपनी जगह बना ली। It appears to have played the price card to perfection. Micromax and Intex ने हाई specification स्मार्टफोन भारतीय बाजार में कॉम्पिटिटिव प्राइस के साथ उतार दिए, जो सैमसंग और आईफोन के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था। So friends, really it was a serious challenge for Apple and Samsung. इसी तरह Xiaomi Redmi ने high specification, best quality, standard smartphone affordable price पर भारतीय बाजार में उतार दिया। इसी वजह से सारी कंपनियां अचंभित हो गईं कि Xiaomi जैसी कंपनी लो प्राइस वार में कितने समय तक बाजार में टिकी रहेगी। Xiaomi की सफलता मिलियन डॉलर्स के क्वेश्चंस के रूप में कंपनियों के सामने खड़ी हो गई और बाकी कंपनियों का यह मानना था कि Xiaomi प्रोडक्ट सेलिंग मोमेंटम को क्या लंबे समय तक मेंटेन कर पाएगी। मेरे साथ इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में बने रहें, क्योंकि अब जो सीक्रेट मैं आपको बताने जा रहा हूं उस सीक्रेट को अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करके आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्लोबल सक्सेस को हासिल कर सकते हैं। मनु जैन जो Xiaomi India के चीफ हैं, वो इस बात के लिए निश्चिंत हैं कि उनकी कंपनी भारत में अपने प्रोडक्ट के स्पेसिफिकेशन और क्वालिटी के साथ हमेशा ग्राहक के सामने बनी रहेगी। Xiaomi ग्लोबल मार्केट में ही नहीं, इंडियन मार्केट में भी अफोर्डेबल प्राइस पर हाई स्टैंडर्ड specification के साथ स्टैंडर्ड प्रोडक्ट को मार्केट में बनाए रखेगी। तो आइए जानते हैं xiaomi कंपनी के उन सीक्रेट्स को जिनकी वजह से वो सफलता के शिखर पर है और बहुत ही जल्दी वह कंपनी सैमसंग को भी पीछे छोड़कर पहले पायदान को प्राप्त कर लेगी। Different approach in terms of marketing, marketing करने का सबसे अलग तरीका। फ्रेंड्स, मेरी एक बात को ध्यान से समझना, अगर वही करोगे जो दुनिया ने किया है तो वही मिलेगा जो दुनिया को मिला है। अगर वो चाहते हो जो किसी को नहीं मिला तो वो करना पड़ेगा जो किसी ने नहीं किया। Low profit margin, selling product at most to the cost of production with nominal margin. अगर आप अपने प्रोडक्ट में अपने मार्जिन की क्वांटिटी को बहुत नॉमिनल रखते हैं तो आपकी सफलता के चांसेस कई गुना बढ़ जाते हैं। हमेशा अपने ग्राहक के अपने प्रोडक्ट के प्रति फीडबैक को स्वीकार करें और हमेशा कोशिश करें कि उसके फीडबैक के अनुसार आपका प्रोडक्ट हमेशा सेटिस्फैक्ट्री प्रोडक्ट बन जाए। xiaomi ने कोई भी फिजिकल स्टोर नहीं बनाया जिसकी वजह से कॉस्ट ऑफ सेलिंग घट गई और पूरे विश्व में कॉम्पिटिटिव प्राइस के साथ वो ऑनलाइन अपने प्रोडक्ट को एक्सक्लूसिव पार्टनर के साथ सेल करती है। xiaomi ने हाई स्पेसिफिकेशन फीचर्स के साथ अपने प्रोडक्ट कॉम्पिटिटिव प्राइस पर जब बाजार में बेचे तो उन्होंने अपने प्रोडक्ट को सैमसंग, एप्पल, मोटोरोला जैसी कंपनी के साथ प्राइस वार में आगे निकाल दिया। कंपटीशन के इस दौर में जब बाकी सारी कंपनीज ऑनलाइन अपने प्रोडक्ट को सेल 6 महीने से लेकर 12 महीने तक करती हैं, उसी के कंपैरेटिवली xiaomi जैसी कंपनी ने अपने प्रोडक्ट को 18 महीने के लिए एक्सक्लूसिवली ऑनलाइन उतार दिया। They followed innovative advertising strategy. They have done lot of advertisement through social media sites, internet marketing, digital marketing, even they only following flash selling strategy. Advertisement करने का नायाब तरीका, जैसे कि अपने लाइव ट्रेनिंग प्रोग्राम में भी मैं आपको बताता हूं कि इंटरनेट marketing, डिजिटल marketing और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के साथ मिलकर किस तरह से अपने प्रोडक्ट को एडवर्टाइज करती हैं। ठीक यही फार्मूला xiaomi कंपनी ने भी इस्तेमाल किया। उन्होंने फ्लैश सेलिंग के माध्यम से अपने प्रोडक्ट की बुकिंग ली और एक निश्चित समय में दोबारा से उसको फॉलो किया। और हां, अगर साथ ही साथ आप ये सीखना चाहते हैं how to use social media, internet marketing and digital marketing to grow your business at a nominal cost, तो मैं आपको आमंत्रित करता हूं मेरे 5 डेज के ट्रेनिंग प्रोग्राम में, जहां पर हम एंटरप्रेन्योर्स को सिखाते हैं कि इंटरनेट marketing के जरिए और सोशल मीडिया के माध्यम से अपने बिजनेस को कैसे एडवर्टाइज किया जा सकता है। Friends, the last important thing, product की क्वालिटी और स्पेसिफिकेशन इतना बेहतर था कि कॉम्पिटिटिव प्राइस होने के बाद जब ग्राहक ने उस प्रोडक्ट को खरीदा तो ऑनलाइन रिव्यूज में 5 रेटिंग उस प्रोडक्ट को दी। इसीलिए यदि आप इस यूएसपी का इस्तेमाल अपने बिजनेस में करते हैं तो आने वाले समय में सफलता आपके कदम चूमेगी। Xiaomi कंपनी ने ट्रेंडिंग साइट्स और मॉडर्न टेक्नोलॉजी का भरपूर फायदा उठाया और अपने बिजनेस की मार्केट को अपने फेवर में कर लिया। And the most important factor is MIUI. Xiaomi company ने अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप किया और उसके फीचर्स Android और iOS से जरा बेहतर बनाकर सस्ते दरों पर बाजार में उपलब्ध कराया, जिसमें अपीयरेंस अकॉर्डिंग टू iOS और फंक्शन अपीयरिंग टू Android थे, जो दोनों के कॉम्बिनेशन के साथ में एक बेहतरीन ऑपरेटिंग सिस्टम बन गया। MIUI के कारण ही यह ब्रांड सफलता के शिखर तक पहुंच गया। बिजनेस में अपार सफलता पाने के लिए Xiaomi ने गूगल के साथ कोलैबोरेशन किया है ताकि आने वाले समय में एक लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ वो बाजार में अपनी पकड़ को और मजबूत बना सके। फ्रेंड्स, मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक व्यापारी तैयार हो, एक ब्रांड तैयार हो, ताकि आने वाले समय में भारत आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत होकर अपना परचम पूरे विश्व में लहराए। इसीलिए मैं पूरे भारतवर्ष से व्यापारियों को आमंत्रित करता हूं मेरे अगले ट्रेनिंग प्रोग्राम में, जिसका नाम है ROPE, result oriented programme for entrepreneur.